हेलो स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे और बहुत ही खुश होंगे, बहुत ही मस्त होंगे। स्टूडेंट्स, हम लोग पढ़ रहे थे क्लास इलेवेंथ के चैप्टर्स को एक एक करके मैं उन चैप्टर्स को ख़त्म कर रहा हूँ, मैं पूरा कोर्स कवर कर रहा हूँ। और इसी क्रम में हम लोग पढ़ रहे थे chapter number 3 discovering Tut the saga continues. तो चूँकि ये बहुत ही लंबा चैप्टर है, ठीक है, तो इसको मैंने टू पार्ट में, दो पार्ट में बनाने का डिसीजन लिया था और एक पार्ट में इसका पहले ही अपलोड कर चुका हूँ। अगर वो पार्ट आप लोगों ने नहीं देखा है तो मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप उस वीडियो के पहले पार्ट को देख सकते हैं। और नहीं तो अभी आपके मोबाइल स्क्रीन के ऊपर एक आई बटन का लिंक आ रहा होगा, उसको प्रेस करके भी आप वीडियो तक पहुँच पाएंगे और पहला पार्ट उसका देख पाएंगे। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं chapter 3 discovering Tut the saga continues का सेकंड पार्ट। पार्ट शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर पहली बार आए हों, पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हों तो इसे बिना सब्सक्राइब किए ना जाएं। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो आप तक उसका सूचना, उसकी नोटिफिकेशन पहुंच जाए। आइए शुरू करते हैं। हम लोग यहाँ तक पढ़ चुके थे, आप लोग को यहाँ से शुरू करना है। Archaeology has changed substantially in the inverting, in the inverting. Inverting का क्या मतलब हुआ, साथ साथ में आप मीनिंग भी क्लियर करते चलिए, ठीक है। इंटरवेनिंग का मतलब होता है बीच में, ठीक ना, इसका मतलब होता है बीच में। कह रहा है कि जहाँ तक आर्कियोलॉजी की बात है तो इन बीच के सालों में, यानी 1922 में उसको सीटी स्कैन किया गया, उससे पहले उसने खोजा था, तो इन बीच के सालों में आर्कियोलॉजी में बहुत बदलाव हुए हैं। डिकेड्स मतलब दशक, दस साल के, दस साल के समय को डिकेड कहते हैं। बहुत बदलाव हुए थे। Focusing less on the treasure, कह रहे खजाने पे कम फोकस करते हुए, more on the fascinating details of life and intriguing mysteries. Intriguing mysteries का मतलब आपका होता है रहस्यमयी चीज़ें। तो कह रहा है कि Tutankhamen की कब्र में जो सोना चांदी, जो आभूषण मिले थे, जो जो आपके सोना मिला था, उस पर ज़्यादा फोकस ना करते हुए, ठीक है, Tutankhamen की मिस्ट्री की लाइफ की जो मिस्ट्री थी, यानी वो मारा कैसे गया था, वो कब तक जिया, ठीक है, तो उसको जानने में लोगों की दिलचस्पी ज़्यादा थी। उसकी मौत का रहस्य जानने में, उसके जीवन का रहस्य जानने में, ठीक है, लोग लालायित थे कि उसके बारे में कुछ और जानने को मिले, जो कि अपने समय का, अपने वंश का आखिरी शासक था। उसके बाद उसका वंश खत्म हो गया और वो 22 साल की अवस्था में ही मारा गया। It also uses more sophisticated tools. तो क्या है, आर्कियोलॉजी ने मशीनों का यूज़ करना भी शुरू कर दिया था। सोफिस्टिकेटेड का मतलब होता है यहाँ सोफिस्टिकेटेड का मतलब होता है जटिल, ठीक है, कॉम्प्लेक्स, जटिल, कठिन, इंक्लूडिंग मेडिकल टेक्नोलॉजी। तो आर्कियोलॉजी ने भी, आर्कियोलॉजी यानी पुरातात्विक विभाग ने भी नई नई मेडिकल की मशीनें, ठीक है, टेक्नोलॉजी की मशीनें मंगा ली थी, जिससे उनको सीटी स्कैन करने में, एक्सरे करने में आसानी होती थी और वो बहुत सारी जानकारियाँ इस माध्यम से जुटा पाते थे। In 1968, more than 40 years after Carter's discovery, अरे चालीस साल पहले कार्टर ने, हार्वर्ड कार्टर ने Tutankhamen की मम्मी यानी लाश को, कब्र को खोजा था। एंड एनाटॉमी प्रोफेसर, एनाटॉमी का मतलब क्या होता है? शारीरिक विज्ञान, ठीक है, शरीर के बारे में पूरा पढ़ा जाता है, मेडिकल तो डॉक्टर बनते हैं पढ़ते हैं एनाटॉमी। एनाटॉमी के प्रोफेसर ने एक्सरे किया मम्मी का, मम्मी मतलब Tutankhamen की लाश का, and revealed a startling fact. Startling मतलब भौचक्का करने वाला, आश्चर्यचकित करने वाला। स्टार्टलिंग का मतलब क्या हो गया? भौचक्का यानी आश्चर्यचकित करने वाला रहस्य रिवील किया यानी रहस्योद्घाटन किया। Beneath the resin that cakes the chest, कह रहा है कि जो गोंद रूपी पदार्थ था जो चिपका हुआ था ताबूत से, जब उसको हटाया गया, उसके सीने पे जो उसको हटाया गया, तो breast bone and front ribs are missing. तो पसली की हड्डियाँ, ठीक है, जो रिब्स, फ्रंट रिब्स यानी पसली की जो हड्डियाँ थीं वो उसमें नहीं थी, वो उसकी लाश में नहीं थी, वो गायब थी। Today diagnostic imaging scan can be done with computer tomography. कह रहे कंप्यूटर की मदद से, ठीक है, टोमोग्राफी करके हम जो है कि डायग्नोस्टिक कर लेते हैं और बहुत से बड़े बड़े रहस्यों का पता लगा लेते हैं और सीटी, सीटी स्कैन कर लेते हैं, by which hundred of X-rays in cross section are put together like slice of bread. कह रहे ब्रेड की कतरन जैसी कई सैकड़ों जो आपकी एक्सरे होती हैं वो बारी बारी एक दूसरे के ऊपर पड़ती हैं, and create a three dimensional virtual body, और एक three dimensional three D three three बीमीय थ्री डायमेंशनल एक आकृति बना देती हैं, जिससे पता चलता है कि उसकी वर्चुअल बॉडी कैसी थी। बॉडी का आकार कंप्यूटर के माध्यम से हेल्प लेकर के एक आकार बना दिया जाता है, एक शेप बना दिया जाता है, जिससे हमको समझने में आसानी होती है कि जो लाश थी वो कैसे दिखती थी, इसका चेहरा कैसा था, ठीक है। आपने बॉलीवुड हॉलीवुड की बहुत सारी फिल्मों को देखा होगा, ठीक है, जिसमें जब कोई मर जाता है और उसका पता लगाना होता है कि वो आदमी था कौन, तो कंप्यूटर के माध्यम से उससे उसका चेहरा बनाया जाता है, ठीक है। आपने आप लोगों ने देखा होगा। तो कुछ इसी प्रकार का काम उस समय भी किया गया।
What more could a CT scan reveal the Tut Tut than the lingering about him. कह रहा है कि उस सीटी स्कैन से इतना जो तामझाम किया जा रहा था उससे क्या रहस्योद्घाटन निकलता, क्या पता चलता। How did he die and how old he at time of death. क्या इन दो बातों का पता लगाया जा सकता था कि वह कैसे मरा और जब वो मरा तो कितने साल का था। King Tut's demise was a big event. कह रहा किंग तूत का मरना, Tutankhamen का मरना बहुत बड़ी घटना थी उस time, even by royal standards. और राजसी पैमानों पर देखें तो उस समय हड़कंप मच गया था। ये अपने आप में अपनी तरह की पहली घटना थी। He was the last of his family line. वह अपने खानदान में, परिवार में अकेला था, लास्ट था, अंतिम था। And his funeral was the death rattle of dynasty. और उसका जो फ्यूनरल हुआ, उसका जो अंतिम संस्कार किया गया, ये उस समय के लिए बहुत ही अंधकारमय चीज़ थी। But the particulars of his passing away and its aftermath are unclear. लेकिन उसके मृत्यु का रहस्य, वो कैसे गुजर गया, कैसे मर गया, ठीक है, ये अभी भी अनक्लियर है। इसको क्लियर नहीं कर पाए कोई भी इतिहासकार हो या कोई हो, इसके बारे में अभी तक रहस्य, असली रहस्य पता नहीं लग पाया है। एमेनथोप थर्ड, तूत्स फादर और ग्रैंडफादर। एमेनथोप थर्ड यानी एमेनथोप कौन थे? ये तूत के फादर या उनके दादाजी थे। वॉज अ पावरफुल Pheroh, बहुत ही शक्तिशाली राजा थे। Who ruled almost four decade, जिन्होंने फोर डिकेट मतलब फोर बाई टेन, यानी कि एक डिकेट दस साल का होता है तो फोर मतलब चालीस साल, चालीस साल तक राज किया। At the height of the eighteenth dynasty and golden age. उनके समय इनकी तूती बोलती थी और बहुत शक्तिशाली, बहुत ही फेमस, बहुत ही प्रसिद्ध इनका राजघराना था। His son एमेनतोप, उनका जो लड़का था एमेनतोप फोर्थ, एमेनतोप नाम के कई लोग थे तो ये चौथे आदमी थे। सक्सीडेड हिम, उसके बाद वो राजा बने, एमेनथोप फोर्थ बने राजा। And initiated one of the strangest period of his history of, और निश्चित रूप से उस समय की ये सबसे अनोखी घटना थी एंशिएंट इजिप्ट, प्राचीन इजिप्ट की, प्राचीन मिस्र की ये बहुत अनोखी घटना थी। The new pharaoh prompted the worship of the Aten. नए जो राजा थे, Pheroh थे, वो अतेन की पूजा करते थे। The sun disc change his name Akhenaten, ठीक है, चेंज his name Akhenaten. और एतन नाम के देवता की पूजा करने के कारण उन्होंने अपना नाम अखेनतन कर लिया, सर्वेंट ऑफ एतन, एतेन का सेवक मान लिया। And move the religious capital from old city of Thebes to the new city of Akhenaten.
और जो धार्मिक शहर था थीब्स, जिसको धर्म का केंद्र माना जाता था, धार्मिक राजधानी जो थी, उसको थीब्स शहर से ट्रांसफ़र करके अखेनतन को बना दिया गया। नो नाउ एज अमरना, और इस टाइम आज के समय में वो शहर जो है कि अमरना के नाम से जाना जाता है। He further shocked the country by attacking Amun. उसके बाद उन्होंने एक बहुत ही आश्चर्यजनक काम किया। अमन जो वहाँ के प्रमुख देवता थे, smashing his images and closing his temples, तो अमन नाम के देवता का की मूर्तियाँ तोड़ दी गईं और उनके मंदिरों को बंद कर दिया गया। It must have been a heroic time, horrific time. Ray Johnson जो एक निर्देशक हैं, डायरेक्टर हैं, director, director of University of Chicago, Chicago University के जो डायरेक्टर हैं रे जॉनसन, वो कहते हैं वह एक बहुत भयानक समय हुआ होगा जब मंदिर तोड़े जा रहे होंगे, मूर्तियाँ तोड़ी जा रही होंगी, मंदिर बंद किए जा रहे होंगे। और हो सकता है the site of ancient Thebes, और उस टाइम की उस वहाँ यूनिवर्सिटी में कुछ उसकी प्रतिकृतियाँ हैं मौजूद जिनको देखा जा सकता है। The family that had ruled the centuries was coming to an end. और इस प्रकार से हो सकता है कि यही रीज़न हो उनके अंत का। इन्होंने मंदिरों को बंद किया, देवताओं की मूर्तियाँ तोड़ी, तो हो सकता है कि भगवान का श्राप लगा हो। और जो फैमिली, जो परिवार शताब्दियों तक, सैकड़ों साल मिस्र पे जिसने राज किया, ठीक है, वो अब अपने अंत की ओर जा रहा था। And Akhenaten went a little wacky, wacky मतलब पागल। और अखेनतन जो था, जब उसको अपना साम्राज्य बिखरता हुआ दिखा, ठीक है, तो वो थोड़ा सा पागल भी हो गया था। After Akhenaten's death, mysterious ruler named Samenkera, Samenkera appeared briefly and excited with hardly a trace. फिर अखेनतन के मृत्यु के बाद एक बहुत ही रहस्यमय रूलर समेन खरका अपीयर हुए और बहुत ही छोटे समय तक उन्होंने शासन किया। And then very young Tutankhamen took throne. और उनके बाद समेन खेरा के बाद Tutankhamen, जो कि बहुत यंग लड़का था, वो गद्दी पर बैठा। कह रहे हैं टुक द थ्रोन, गद्दी पर बैठा। Tut as he he is widely known today, और तूत को आज सभी लोग जानते हैं, Tutankhamen को सभी लोग जानते हैं। The boy king soon change his name to Tutankhamen, ठीक है, और तू, तूत, तूतन खानतेन से उन, तो उससे उतना अपना नाम चेंज करके तूतन खामन कर दिया। लिविंग एज ऑफ अमन, और तूतन खामन का मतलब क्या होता है कि अमन देवता की जीती जाती मूर्ति। उसने आपको अमन देवता का प्रतिनिधि बताया, जिससे उसके फादर ने उसके मंदिर को बंद कर दिया था और उस देवता की मूर्ति को तोड़ा था, फिर उसने फिर उसी देवता को अपना लिया। And oversaw a restoration of old days, और पुराने दिनों को उसने ताज़ा किया, मंदिर, मंदिर वगैरह खोल दिए।
He reigned about nine years and then died unexpectedly. उसने नौ सालों तक राज किया, शासन किया, राजा रहा। उसके बाद अनएक्सपेक्टेडली यानी आशातीत, जिसकी उम्मीद नहीं की जा सकती थी, अचानक वो मर गया। Regardless of his fame the speculation about his fate, कह रहा उसकी प्रसिद्धि धीरे धीरे हो रही थी, वो धीरे धीरे लोकप्रिय हो रहा था। उसने नौ साल ही शासन किए क्योंकि वो अपने पिता से बिल्कुल अलग था, ठीक है। Tut is one mummy, Tut is one mummy among many Egypt. और प्रेजेंट टाइम में तो तूत मर चुका है, और जैसे हज़ारों राजाओं की मम्मी दफना दी गई वैसे उसकी भी दफना दी गई। How many no one knows. कितने राजा मिस्र के मम्मी के रूप में ज़मीन में दफन है कोई नहीं जानता। The Egyptian mummy project, Egypt में जो मम्मी प्रोजेक्ट था, which began an inventory of late 2003, जब 2003 में ज़्यादा ममीज़ मिली थी, ही रिकॉर्डेड ऑलमोस्ट 600, लगभग 600 मम्मी निकाली गई थी। The next phase scanning the mummies with the portable CT scan machine. अगले फेज़ में जो लाशें मिली थी जिनको मम्मी मम्मी कहा जाता था, उनको सीटी स्कैन से पूरा जो है कि स्कैन किया गया। National Geographic Society and Siemens, National Geographic Society की तरफ से काम किया गया और सीमेंस ये एक जर्मन कंपनी है जो मशीनें बनाती हैं। Its manufacturer the King Tut is one of the finest mummies to be scanned. उन्होंने बताया कि किंग Tutankhamen की जो मम्मी थी वो सबसे अच्छी मम्मी थी जिसको बढ़िया से स्कैन किया गया था। In death as in life moving really ahead of his countryman. कह रहा है कि उसको अच्छे से स्कैन किया गया था। In death and his life, उस उससे उसके जीवन और मृत्यु दोनों प्रकार के रहस्यों का पता लगाया जा सकता था। A CT scan machine scan the mummy head to toe. एक सीटी स्कैन जो मशीन होती है वो मम्मी यानी लाश को सिर से पैर तक देखती है। Creating 1700 digital x-ray, 1700 digital x-ray image लाती है। Tut head scanned in 0.62 millimetre slice. Tut का जो हेड था उसको ज़ीरो पॉइंट बासठ सिक्स टू मिलीमीटर स्लाइस के माध्यम से उसको स्ट्रक्चर किया गया। टेक्स ऑन हर डिटेल, और हर डिटेल का पता लगाया गया। इन द रिजल्टिंग इमेजेस, उस जो इमेज बनकर गया ही, with Tut's entire body similarly recorded. A team of specialist in radiology, radiology यानी कि एक्सरे विभाग की एक स्पेशलिस्ट विशेषज्ञ टीम थी, फॉरेंसिक की भी टीम थी, एंड एनाटॉमी शरीर विज्ञ शरीर विज्ञान की भी एक टीम थी। Began to probe the secret that winged goddess Gilt burial shrine protect so for long. तो उसकी जो शरीर पतला था और देवता जैसा उसका शरीर लग रहा था और बहुत दिन तक वो, बहुत दिन से वो धरती में गड़ा हुआ था। The night of the scan workman carried Tut from the tomb in his box. The night of the scan, उस रात जब स्कैन हो रहा था, वर्कमैन जो वहाँ काम कर रहे थे उन्होंने तूत के कब्र को उठाया, उन्होंने उनके लाश को उठाया और उसके बॉक्स में डाल दिया। Like pallbearers they climb a ramp, और रैम्प पे चढ़ गए वो। Flight of stairs into swirling sand outside, और बाहर धूल बहुत तेज़ी से बह रही, धूल बहुत तेज़ी से उड़ रही थी। Then rose on a hydraulic lift, और लिफ्ट में चढ़े वो, एक बनाया गया था lift. Into the trailer, trailer के आसपास गए जहाँ पे स्कैनर रखा हुआ था। Twenty minutes later two man emerged, बीस मिनट बाद दो लोग बाहर आए। Sprinted for an office nearby, office की तरफ गए। And return with a spare pair of whistle plastic fans, plastic का फ़ैन लेकर के बाहर आए। क्यों बाहर आए? The million dollar scanner had quit because sand of its cooler fan, उसकी जो स्कैनर में जो ठंडा करने के लिए जो पंखा लगा हुआ था उसमें धूल जाने के कारण वो जाम हो गया था, इसलिए प्लास्टिक का अलग सा फ़ैन पंखी लेकर के वो आए। कर्स ऑफ द Pheroh, और तो वहाँ जो लोग थे उन्होंने कहा कि लगता है कि ये, ये Pheroh यानी राजा का शरीर कब्र से बाहर निकाला गया, इसलिए वो श्राप दे दिए, इसीलिए पंखा जाम हो गया। इवेंचुअली, जबकि ऐसा कुछ था नहीं। Eventually the substitutes fans worked well, और जो नई पंखी जो लगाई गई स्कैनर को ठंडा करने के लिए वो चलने लगी। Enough to finish the procedure, और वो प्रक्रिया काम पूरा किया गया, प्रक्रिया पूरी की गई। After checking that no data had been lost, check किया गया तो कोई डाटा मिसिंग नहीं था। The techniques turn Tut over the workman, और तूत की बॉडी को फिर से वर्कमैन को दे दिया गया, काम करने वालों को दे दिया गया। Who carried him back to his tomb, जिसको उसके कब्र में फिर से रख दिया गया। Less than three hours after he was removed from his coffin, तीन घंटे के बाद उसे उसके कॉफिन से हटाया गया। The pharaoh again rested in peace where funerary priest had laid him so long, और फिर से उसको उसी कब्र में उसी जगह रख दिया गया जहाँ पे वो बहुत, उसको बहुत सालों पहले दफनाया गया था। Back in the trailer a technician pulled astonishing images of Tut. तब तक इमेजेस तैयार हो चुकी थी और एक आश्चर्यजनक इमेज बन रही थी। Tut on a computer screen, computer screen पे तूत की चेहरे की इमेज बन रही थी, उसकी बॉडी की इमेज बन रही थी, तस्वीर बन रही थी। A grey head took shape from a scattering pixel.
भूरे रंग का उसका चेहरा बन रहा था। And the technician spun tilted it very direction, और टेक्नीशियन हर तरफ से उसको हिला डुला के उस, उस इमेज को बना रहा था। Neck vertebrae appeared as clearly as in the anatomy class, और गले की जो संरचना थी वो स्पष्ट उस इमेज में दिख रही थी। Other image revealed a hand, several views of rib cage. दूसरे इमेज में उसका हाथ का इसका स्कैन का इमेज आया, फिर उसके रिब केज यानी सीने का हड्डियों का स्कैन आया, एंड ट्रांजेक्शन ऑफ स्कल, खोपड़ी का भी आया। But for now pressure was off, लेकिन अब सब चीज़ हट चुकी थी। Sitting back in his chair, अपने कुर्सी पर बैठते हुए ज़ाही हवास, ज़ाही हवास ने कहा, ये वहाँ के मिस्र के पुरातत्व विभाग के सेक्रेटरी थे, ये भी वहीं थे। Visibly revealed that nothing had gone seriously wrong, उन्होंने कहा कि कुछ गलत नहीं हुआ है। I did not sleep last night, मैं पिछली रात से सोया नहीं हूँ। Not for a second, एक सेकेंड के लिए भी मैं सोया नहीं हूँ। I was so worried, I was so worried, मैं बहुत चिंतित था। क्यों चिंतित थे भाई ये? ठीक है, ज़ाही हवास साहब क्यों चिंतित थे? But now I think I will go and sleep, इसलिए चिंतित थे क्योंकि उन्हें लगता था कि सीटी स्कैन जब किया जाएगा तो कार्टर महोदय ने जो मम्मी को निकाला, बाहर रखवाया, ठीक है, छिन्नी हथौड़ी से काट कर उसको उसके कॉफिन से अलग किया, इस प्रक्रिया में मम्मी को नुकसान ना पहुंचा हो। जब फाइनली स्कैन कर लिया गया, हर चीज़ कर लिया गया, तो ये पता चला कि नहीं नहीं भाई, बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ है, सब कुछ ठीक है और बहुत ज़्यादा डैमेज नहीं हुआ है। ये जो इमेज अभी आप देख रहे हैं ना, अपने आपके बुक में भी ये तस्वीर आपको मिल जाएगी। ये तस्वीर Tutankhamen की जो कब्र थी उसके दीवालों पर इसी प्रकार की पेंटिंग या भित्ति चित्र बनाया गया था। भित्ति मतलब दीवार, चित्र मतलब आप जानते ही हैं। इसी प्रकार की वॉल पेंटिंग की गई थी, ठीक है। और ये, ये जो कि राजा Pheroh की, ये, ये यही Tutankhamen है, इनको दिखाया गया है। ये उनकी हो सकता है कि रानी हो। और इन वॉल पेंटिंग्स को क्या कहते हैं? तो मूरल कहते हैं, ठीक है। इन वॉल पेंटिंग्स को मूरल कहते हैं। By the time we left the trailer, तब तक हम लोग ट्रेलर से बाहर आ चुके थे, ट्रेलर वापस आ आ गए थे। डिसेंडिंग मेटल स्टेयर्स, लोहे की सीढ़ियों से हम लोग उतर रहे थे। टू द सैंडी ग्राउंड, बालू ज़मीन में हम लोग उतरे। आसपास सब बालू ही बालू था, रेत था। द विंड हैड स्टॉप्ड, हवा बहनी बंद हो चुकी थी। The winter air lay cold and still, और ठंडी का मौसम था तो हवाएं ठंडी हो गई थी। Like death itself in this valley of dependent, और इस इस माहौल में अजीब लग रहा था। Just above the entrance of Tut tomb stood Orion, ठीक है, ठीक तूत के मकबरे के दरवाजे के ऊपर मृगशिरा नक्षत्र, जिसे प्राचीन मिस्रवासी आसिरिस जो मृत्यु के बाद के देवता हैं, ठीक है, मृगशिरा एक नक्षत्र होता है और जिसको ओरियन कहा जाता है। The constellation that the ancient Egyptian knew the soul of Osiris, Osiris जिसको मृत्यु का देवता कहा जाता है। ऐसा लगता था कि माहौल वैसे ही बना हुआ है, ठीक है, और हर तरफ मौत का रूपी अंधकार छाया हुआ है। The god of after life watching over the body of king, boy king. और ऐसा लग रहा था कि ओरिसिस ऊपर से आसमान से देख रहे हैं और आफ्टर लाइफ यानी मृत्यु के बाद का जो जीवन होता है वो उस Tutankhamen की कब्र को वो अब तक संभाले हुए थे और आगे वो भी संभालते रहेंगे। तो यहाँ पे चैप्टर ख़त्म होता है। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, ठीक है। हम आगे मिलेंगे। ये चैप्टर नंबर थ्री था जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया, और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा chapter number four landscape of soul. ये भी बहुत टफ चैप्टर है, कई बच्चों के समझ में आता नहीं है, टीचर भी परेशान रहते हैं, बच्चे भी परेशान रहते हैं। Tutankhamen का चैप्टर और ये लैंडस्केप ऑफ सोल जो फोर्थ चौथा चैप्टर है, दोनों बहुत ही टफ हैं, क्योंकि ये अलग टाइप के चैप्टर है, ये कोई कहानी तो है नहीं, इसमें फैक्ट हैं, हिस्टोरिकल फैक्ट हैं, कुछ नए नए वर्ड हैं जिसको आपने पहले कभी नहीं सुना। और मेरे ख्याल से सबसे टफ तो आपका चैप्टर नंबर फोर है, लैंडस्केप ऑफ सोल, ठीक है। उस कठिन चैप्टर को भी मैं बहुत ही आसानी से एकदम मधुर रूप से मैं आपको पढ़ाऊँगा। आज के लिए इजाज़त दीजिए, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।